दोस्तों, क्या इस इमेज को देख के आप मुझे यह बता सकते हैं कि आज हम कौन सी स्टेट के बारे में पढ़ने वाले हैं? देखिए, इस स्टेट में आपको एक स्पेशल टाइप ऑफ प्लांट मिलता है, फ्लावरिंग प्लांट, जो हर 12 साल में एक बार खिलता है, जिसकी वजह से आसपास के इलाकों में कुछ ऐसा नीला सा कलर दिखता है। तो अगर आप इस चीज को गेस कर सकते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में मुझे यह बताइए कि आज हम कौन सी स्टेट को कवर करने वाले हैं। आगे बढ़ने से पहले मैं आपके साथ कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन शेयर करना चाहता हूं। दोस्तों, जैसा कि आपने सुना होगा, करत करत अभ्यास जड़मत हुई सुजान, रस्सी के आज जात से पत्थर पड़े निशान। तो यहां पर कहने का मतलब यह है कि जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ही आप परफेक्ट होते जाएंगे। तो यहां पर हम आपके लिए एक ऐसी सीरीज लेके आए हैं जिससे आप अपने अपकमिंग UPSC Prelims की प्रिपरेशन को और ज्यादा बूस्ट कर सकते हैं। यहां पर आपके लिए लेके आए हैं हम 15 सेक्शनल टेस्ट, जिससे आप अपने सब्जेक्ट को बेहतर तरीके से कवर कर पाएंगे। उसके अलावा आपको यहां पे मिलेंगे 5 करंट अफेयर के टेस्ट, जिससे आप ये समझ पाएंगे कि किस तरह से आप अपनी करंट अफेयर की प्रिपरेशन को और बेहतर कर सकते हैं, और साथ ही साथ 15 फुल लेंथ टेस्ट और 4 सी सेट के टेस्ट। अब इस प्रयास सीरीज को ज्वाइन करके आपको क्या बेनिफिट होगा? ये टेस्ट तो आपको कहीं भी मिल जाएंगे। देखिए, इससे बेनिफिट ये होगा कि जब आप सेक्शनल टेस्ट देंगे तो आपको अपने हर एक एरिया की प्रॉब्लम का पता लग जाएगा। मान लीजिए इकोनॉमी में आपको अगर किसी टॉपिक में प्रॉब्लम है, उसको आइडेंटिफाई करने में ये सेक्शनल टेस्ट आपकी हेल्प करेंगे। उसके अलावा आपको पता ही है कि रिसेंटली करंट अफेयर से बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं और उन्हें प्रिपेयर करना बहुत मुश्किल हो जाता है। तो टेस्ट से आप उस चीज को भी दूर कर सकते हैं और फुल लेंथ टेस्ट से आप एक्सपीरियंस कर सकते हैं कि कैसे यूपीएससी में आपको एग्जाम देना चाहिए। अब वैसे तो आप अपने परफॉर्मेंस को खुद भी मॉनिटर कर रहे होंगे, लेकिन फिर भी आपको कोई डाउट रहते हैं तो उसके लिए हम मंथली बेसिस पे 2 जूम सेशन कंडक्ट करेंगे, जहां पर आपके सभी डाउट को हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे। अब इससे रिलेटेड आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप पूछ सकते हैं हमारी वेबसाइट पे जाके, d p p dot onlyias dot in पे जाके, और आप मेल भी कर सकते हैं हमें info at the rate onlyias dot com पे। इसके अलावा आप कॉल भी कर सकते हैं हमारे नंबर पे। आइए अब डिस्कस करते हैं आज का टॉपिक। आपने बिल्कुल सही गेस किया, आज हम पढ़ने वाले हैं केरला के National Parks के बारे में। अब देखिए, इसे याद रखने के लिए एक सिंपल सी लाइन याद रखिए, यार एना और ईरा मैथ्स की तैयारी कर रही हैं, इसलिए पैम साइलेंट है। अब यहां पे आपको याद रखना है कि इस यार का मतलब है पेरियार, दूसरा आपका ईरा या एना, तो यहां पे इराविकुलम नेशनल पार्क ईरा से बनेगा, अन्नामुडई नेशनल पार्क आपका एना से बन जाएगा। उसके अलावा यहां पे मैथ्स आपका रिप्रेजेंट करेगा मेथिकेतन शोला नेशनल पार्क को। उसके अलावा पैम आपका रिप्रेजेंट करेगा पंबदनम शोला नेशनल पार्क को। इसके अलावा साइलेंट आपका साइलेंट वैली नेशनल पार्क हो जाएगा।
अब आपको कमेंट बॉक्स में मुझे यह बताना है कि फ्लावर वैली या valley of flower national park कहां पे मिलता है, किस स्टेट में, और वहां पे आपको किस तरह की वेजिटेशन देखने को मिलती है और कौन सी रिवर वहां से फ्लो करती है। अब आशा मेरी यह है कि आप सभी लोग जो भी इस वीडियो को देखते हैं इस चीज के बारे में कमेंट करके मुझे बताएंगे कि ये नेशनल पार्क कहां पे लोकेटेड है। आइए शुरुआत करते हैं आज के पहले टॉपिक की, जहां पे हम बात करेंगे इराविकुलम नेशनल पार्क के बारे में। अब एक चीज याद रखना कि ये जो पार्क है ये हिस्सा आपके नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का, और ये नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व 2012 से ही यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट का पार्ट है। अब यहां पे आप याद रखना कि इस एरिया में आपको ग्रासलैंड देखने को मिलते हैं और साथ के साथ शोला फॉरेस्ट, शोला आपके टेम्परेट टाइप ऑफ फॉरेस्ट हैं जो आपको पर्टिकुलरली इसी एरिया में देखने को मिलते हैं। इसके अलावा यहां पे आपको Nilgiri tahr, sambar, barking deer, Nilgiri marten, otter, jungle cat, jackals, इस तरह की और भी बहुत सी स्पीशीज देखने को मिलती है। अब वेजिटेशन में स्पेसिफिकली बताऊं तो यहां पे आपको इस एरिया में जैसे शोला टाइप ऑफ फॉरेस्ट देखने को मिलेंगे ही, उसके अलावा यहां से एवरग्रीन से स्टार्ट होके, क्योंकि ये एरिया आपका वेस्टर्न घाट का पार्ट है तो यहां पर आपको एवरग्रीन भी देखने को मिलेगी वेजिटेशन, थोड़े बहुत स्क्रब लैंड्स और उसके अलावा डेसिडुअस फॉरेस्ट भी देखने को मिल सकता है इस एरिया में। अब यहां पे आपको एक स्पेशल टाइप ऑफ फ्लावर देखने को मिलता है जिसका नाम है नीला कुरंजी। ये जो नीला कुरंजी है इसी की वजह से नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का नाम पड़ा है नीलगिरी, बिकॉज ये नीले कलर का है और इसकी खासियत ये है कि ये हर 12 साल में एक बार खिलता है। मतलब हर साल खिलने वाला फूल नहीं है ये, ये 12 सालों में एक बार खिलने वाला फूल है। अब यहां पर कुछ इंपॉर्टेंट आपकी वाटर बॉडीज हैं जैसे कुंधा, बिलीथल दलहा और पैकर, ये आपकी इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज हैं जो इस एरिया में आपको देखने को मिलती हैं। अब ये जो आपके जानवर यहाँ पे मेंशन किए हैं इसके अलावा भी आपको कुछ इंपॉर्टेंट स्पीशीज देखने को मिल सकती हैं जैसे tiger, leopard, gaur, sloth bear, Nilgiri langur, giant squirrel और वाइल्ड डॉग ढोल। एक बात याद रखना, ये जो ढोल है आपका वाइल्ड डॉग, ये आपको लगभग पूरे India में देखने को मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं अन्नामुडई नेशनल पार्क के बारे में। और इसके साथ ही लगते हुए आपके अन्नामलाई टाइगर रिजर्व के बारे में भी हम बात कर लेंगे। ये आपका अन्नामुडई नेशनल पार्क हिस्सा है वेस्टर्न घाट के इडुकी डिस्ट्रिक्ट का। अब यहां पे आपको याद रखना है कि दो इंपॉर्टेंट वाटर बॉडीज आपको देखने को मिलती है, एक है पाम्बर रिवर और दूसरा आपका अमरावती रिजर्वायर। अब क्योंकि ये भी एरिया आपका वेस्टर्न घाट का पार्ट है तो इस चीज में याद रखना ये कि आपको सब ट्रॉपिकल हिल फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं लोअर पार्ट में, और वो ग्रेजुअली आपका ट्रांसफॉर्म हो जाता है माउंटेन वेट टेम्परेट फॉरेस्ट में जैसे जैसे आप ऊंचाई में ऊपर बढ़ते हैं। इसके अलावा आपको एलिफेंट, लियोपर्ड, टाइगर, गौर और जंगली सुअर जैसी प्रजातियां यहां पे देखने को मिलती हैं।
अब इसके आसपास एक इंपॉर्टेंट एरिया पड़ता है आपका अन्नामलई टाइगर रिजर्व। इसके बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। देखिए, ये जो अन्नामलई टाइगर रिजर्व है ये आपका अन्नामलई हिल वाले एरिया में पड़ता है। यहां पे आपको dry scrub type of vegetation देखने को मिलती है। इंपॉर्टेंट ये इसलिए जो आपके सवाना फॉरेस्ट है या सवाना ग्रासलैंड्स है, उस तरह का क्लाइमेटिक कंडीशन यहां पे देखने को मिलता है और फॉरेस्ट यहां पे देखने को मिलता है। जनरली यहां पर जो आपको ट्रीज देखने को मिलेंगे वो होते हैं आपके मॉइस्ट डेसिडुअस ट्री और एवरग्रीन टाइप ऑफ फॉरेस्ट भी आपको कुछ एरिया में देखने को मिल सकता है यहां पे। इसके अलावा टीक और रोजवुड यहां पर बहुत कॉमनली मिलती है और हायर एलिवेशन में यहां पे आपको ग्रासलैंड तक देखने को मिल सकते हैं। उसके अलावा यहां पे आपको एनिमल्स जैसे Nilgiri langur, giant squirrel, lion tail macaque, gaur, elephant, chital, sambar, mouse deer, barking deer और बहुत अलग-अलग टाइप के बर्ड्स भी देखने को मिल सकते हैं। अगर बड़े जानवरों की बात करें तो यहाँ पे आपको टाइगर और पैंथर देखने को मिलते हैं और नीलगिरी ताहिर भी आपको इस एरिया में देखने को मिल सकती है। एक चीज बता दूं, नीलगिरी ताहिर जो है वो इसी इलाकों में, मतलब ये जो नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व वाला पार्ट है, इसी इलाकों में देखने को मिलता है। उसके अलावा नीलगिरी लंगूर स्पेशली मेंशन कर रहा हूं, वो भी आपको इन्हीं एरिया में देखने को मिलता है। कहीं ना कहीं जुड़ गया किसी भी प्रजाति के साथ तो आप याद रखना कि वो एंडेमिक होगा उस एरिया का। उसके अलावा आइए अब बात करते हैं साइलेंट वैली नेशनल पार्क के बारे में। अब ये आपका पलाक्कड़ डिस्ट्रिक्ट और मलप्पुरम केरला में पड़ता है। मलप्पुरम भी ये आपका डिस्ट्रिक्ट एरिया है यहाँ का और ये आपका पलाक्कड़ है। इसके बीच में यहां कहीं देखने को मिलता है ये आपका साइलेंट वैली नेशनल पार्क। अब यहां से कुछ इंपॉर्टेंट रिवर निकलती हैं और कसम से इन रिवर के नाम प्रोनाउंस करते करते कई बार जबान लड़खड़ा जाती है, बट चलो फिर भी। कुंथी पुरजा ये आपकी भरतपुरजा की एक ट्रिब्यूटरी है, ये यहां से निकलती है। उसके अलावा भवानी रिवर जो कावेरी रिवर की आपकी एक ट्रिब्यूटरी है वो भी यहां से ही निकलती है। तो इन दोनों के बारे में आपको याद रखना है कि ये साइलेंट वैली नेशनल पार्क से निकलती है। उसके अलावा लॉयन टेल मकाओ यहां पे देखने को मिलता है, इंपॉर्टेंट स्पीशीज है। नीलगिरी लंगूर पहले ही बता चुका हूं, इस एरिया के एंडेमिक है। Bonnet macaque, tiger, leopard, jungle cat, fish cat, ये सभी आपको इस एरिया में देखने को मिलती हैं। इसके अलावा वेजिटेशन यहां पर बहुत अलग-अलग टाइप की मिलती है। जैसे अगर आप 600 मीटर से लेके 1100 मीटर की हाइट पे हैं तो यहां पे आपको tropical evergreen type of forest देखने को मिलते हैं। अब वहीं आपकी हाइट 1300 से लेके 1800 मीटर तक की हो तो आपको सब ट्रॉपिकल ब्रॉड लीव ट्रीज देखने को मिलते हैं। उसके अलावा अगर आप 900 मीटर से ऊपर हाइट पे चले जाते हैं तो आपको माउंटेन वेट टेम्परेट फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं और साथ ही साथ थोड़े बहुत एरिया में ग्रासलैंड देखने को मिलते हैं जो कुछ टेम्परेट टाइप के हो सकते हैं। इसके अलावा यहां पर आपके बहुत सारे रेयर एंडेमिक और हाईली इंडेंजर्ड ऑर्चिड्स देखने को मिल सकते हैं आपको। तो इस पार्क के बारे में याद रखना, बहुत इंपॉर्टेंट पार्क है आपका।
आइए अब बात करते हैं पम्बुदाम शोला फॉरेस्ट के बारे में। इसकी लोकेशन कुछ इस पार्ट में है, इडुक्की डिस्ट्रिक्ट के। यह आपका स्मॉलेस्ट नेशनल पार्क है जो आपको केरला में देखने को मिलता है। यहां पर भी आपको शोला फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं, ग्रासलैंड और श्रब्स देखने को मिलते हैं। इस नेशनल पार्क में आपको elephant, gaur, leopards, wild boar और कॉमन लंगूर देखने को मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं मिथिकेतन शोला नेशनल पार्क की। अब इस पार्क के बारे में दो चीजें आपको जाननी इंपॉर्टेंट है। देखिए, यहां पर आपको कार्डेमॉम की कल्टीवेशन देखने को मिलती है, ठीक है जी। उसके अलावा कॉफी भी आप यहां पर ही उगाते हैं। एनिमल्स वगैरह कोई ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। आपको जंगली सुअर, जंगली कुत्ता जिसे हम ढोल भी बोलते हैं, एशियाटिक एलिफेंट, गौर, सांबर, लेओपर्ड, ये कॉमन प्रजातियां जानवरों के आपको यहां पे देखने को मिल सकती हैं। अब इसकी लोकेशन की बात की जाए तो ये भी आपको इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में मिलता है, जैसा कि मैं आपको दिखा चुका हूं। बट एक चीज याद रखना, ये आपको केरला तमिलनाडु बॉर्डर एरिया में दिखता है। यहां पर आपको यूनिक वेजिटेशन देखने को मिलती है। जैसे जो हिल आपकी वेस्ट कोस्ट की साइड है वहां पे आपको ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिलता है। वेस्ट कोस्ट में आपको थोड़ा ऊपर चले जाए तो वहां पे आपको सेमी एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिलता है और आपको मॉइस्ट डेसिडुअस फॉरेस्ट और ग्रासलैंड भी देखने को मिल सकता है इसके सदर्न पार्ट की तरफ। पनियार रिवर जो है वो यहीं से होके निकलती है, तो इस चीज के बारे में भी याद रखना। स्पेलिंग एक बार बता देता हूं आपको, P A double N I Y A R, Panniyar river. आइए अब बात करते हैं पेरियार नेशनल पार्क की। ये सदर्न मोस्ट नेशनल पार्क है आपका। अगर हम बात करें केरला की, यहां पे आपको याद रखना है कि ये लोकेटेड आपका इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में ही है। अगर देखा जाए टेक्निकली तो ये आपका इडुक्की डिस्ट्रिक्ट और इस एरिया के बीच में पड़ता है, तो कहीं ना कहीं आपको इसको याद रखना है कि इडुक्की डिस्ट्रिक्ट में ही है ये। यहां पे आपको tiger, leopard, barking deer, bonnet monkey, नील गाय, langur, porcupines, sloth bears, grey jungle fowl, kingfishers, great hornbills, ये सभी देखने को मिलते हैं। अब आपको मुझे एक चीज बतानी है कमेंट बॉक्स में। आशा यह करता हूं कि आप सब इसका जवाब देंगे, क्योंकि जो भी सीरियस एस्पिरेंट होगा वो अवश्य ही इसका जवाब देगा। आपको मुझे बताना है, आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि केरला का स्टेट बर्ड कौन सा पक्षी है। इसके अलावा इस पेरियार एरिया में आपको देखने को मिलती है पेरियार रिवर, जो कि इसके नॉर्थ से होकर निकलती है। उसके अलावा पाम्बा रिवर जो इसके वेस्टर्न साइड से होकर निकलती है। मान लीजिए ये आपका पेरियार नेशनल पार्क है तो इसके वेस्ट से आपको पाम्बा और अथुजा ये दो रिवर निकलती हुई दिखती हैं। यहां पे आपको अलग-अलग टाइप ऑफ वेजिटेशन देखने को मिल सकती है, जैसे evergreen, semi evergreen, moist deciduous, shola forest, savanna grassland. Savanna grassland किस तरह के होते हैं ये आपको मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है। थोड़ा हिंट दे देता हूं आपको, ये अफ्रीका वाले पार्ट में भी देखने को मिलते हैं। यहां पे आपको कॉमन ट्रीज जो देखने को मिलते हैं वो है jackfruit, teak, bamboo, rosewood and sandalwood. तो आज के लेक्चर में इतना ही, धन्यवाद।